दूध में नींबू मिलाने से इसे पचाना मुश्किल हो जाता है और यह जमने और खराब होने का कारण बन सकता है। यह हमारे पेट में भी होता है, जहां मिश्रण एक हानिकारक एसिड बन जाता है और सीने में जलन और एसिडिटी का कारण बन सकता है। स्टार्चयुक्त खाद्य पदार्थों के साथ फलों का सेवन करने से पेट में किण्वन हो सकता है, जो पाचन और समग्र स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। मछली और दूध को उनके कथित विषाक्त संयोजन या वर्जिलियो नामक त्वचा की स्थिति पैदा करने की क्षमता के कारण संयोजित करने की अनुशंसा नहीं की जाती है, जिसके परिणामस्वरूप पैच में त्वचा का रंग खराब हो जाता है। पालक और टोफू का एक साथ सेवन करने से कैल्शियम ऑक्सालेट गुर्दे की पथरी का विकास हो सकता है।